तो बहुत दिनों से मेरे पास सुझे के बर्डे वाली केक की क्लिप्स रखी हुई है और यह गोली के व्लॉग में यह डालनी पाई मैं तो आज मैं आप लोग के साथ शेर करती हुए कैसे केक की रेसिपी जो बहुत ही सिंपल है यह जो आपको बॉक्स में चॉकलेट केक तो बहुत जादा ताम जाम नहीं एक सिंपल केक की रेसिपी में आप लोग के साथ शेर करें हुए ज़रू बताईए आप लोग को कैसा लगा यह वाला केक तो चलिए शुरू से शुरू करते हैं हम लोग कोई भी केक बनाने से पहले उसका जो ट्रे है वो रेडी करते हैं तो यह पेपर जो मैंने बटर पेपर लगा लिया है इसके उपर और अभी मैंने लिया है दही दही और उसमें डाला है हाफ ग्लास यह जो रिफाइंड ओयल होता है नॉन फ्लेवर्ड और उसको अच्छे से मैं बीट कर ले रही हूँ जो फिलिप्स का अपना बीटर है तो आज मैंने उसका फुल यूज किया है आज वाले केक में तो इसमें मैंने डाला है दो कप मैदा दो कप मैदा रहेगा तो हाफ कप इसमें ओईल डलेगा और हाफ कप से ज़्यादा ही दही डलेगा और उसको अच्छे से मैंने बीट कर लिया है और दो कप मैदे में एक कप शुगर यूज करती हूं मैं तो यहां पर शुगर डाल लिया है मैंने अभी मैदा नहीं तो यह वनीला एसेंस है यह मै हैपी शेफ का यूज़ कर रही हूं तो वनीला एसेंस भी थोड़ा सा डाल लिया है मैंने और अब च्छनी लेंगे अब मैदा डाल रही हूं पहले वाला शुगर था तो यह मैदा मैंने अभी डाल दिया है एक कप चान लिया इसको अच्छे से दोनों कप मैदा एड हो गया अब बारी आती है चोकलेट पाउडर की चोकलेट पाउडर यह मैंने लिया है देखिए यह विंग फिल कंपनी का है यह भी बहुत ज्यादा डाक है तो बहुत ज्यादा मत डालना आप लोग केक हमारा एकदम अच्छा डाक चोकलेट वाला केक बना था तो थोड़ा अच्छी है तो शुगर की जो भी है शुगर की मातरा थोड़ी से बढ़ा भी सकते हैं तो बस सब चीज डालने के बाद केक को अच्छे से बीट करूंगी इतना बीट करूंगी कि वह रिबन कंसिस्टेंसी में आ जाए जो पर्फेक केक की बेटर की कंसिस्टेंसी रहती है अच्छा फ्लोई सा केक आपका बनेगा स्पॉंजी सा और यह देखिए रिबन जैसा लग रहा है यहां पर यह देखिए नीचे आपको देख रहा है ना रिबन की कंसिस्टेंसी आ चुकी है हमारे बेटर में अब हम इसमें बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर डालेंग यह मेरे हाथ में बेकिंग पाउडर है और इसको मैंने एक कप आपका है तो एक टी स्पून भरके बेकिंग पाउडर लगता है तो दो है कप यूज किया है मैदा मैंने तो यहां पर दो बेकिंग पाउडर दो टी स्पून और एक हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा का डाल द Swooder की और पाउडर आक cockpit को अपर मुझ को सकते हैं । यदि अगरी में ज कंटने के लिए को सबस्ना कर दो Maddy मोर शेकर को दो करने के लिए दो हम अज बड़यार करती है कि नगरी में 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 लुणा दो के ड़िया दो के लाख कांग आ और यहां पर देखिए अभी हमने चाकू इसमें डाल के देखा तो नाइफ हमारे एकदम क्लीन है इसका मतलब केक रेडी है और गेस बंद कर देंगे करीबन मुझे 55 मिनट्स लगे दीमी आज पे इसको बनाने में तो इसको टिशू से ढखके रखेंगे केक ऐसे ठंटा होने क चोड़ना है कभी भी नहीं तो वो कड़क हो जाता है और अच्छे से देखिए हमारा बाहर आ चुका है केक तिन से केक और कितना प्यारा लग रहा है एकदम स्पॉंची चॉकलेट केक यमी और यह देखिए बटर पेपर भी अच्छे से बाहर आ गया कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई नहीं दिन में टिपका है कुछ एकदम स्मूध केक हमारा एकदम रेडी हो गया है अब इसको आप कैसे भी डेकुरेट कर सकते हैं मैंने मुझे तो हम लोग को ऐसे ही फैमिली में बहुत पसंद है सिंपल तरीके से खाना लेकिन इसको अलग अलग तरीकों से आप मिठास आजाती है तो आप अलग से आपको शुगर सिरप नहीं डालना पड़ता और बहुत सिंपल और एजी बहुत कम टाइम में बन भी जाता है तो बहुत केक बनाने की कोई मैंने क्लासेज नहीं ली है घर पे आप लोग जरूर एस सिंपल वाली रेसिपी ट्राई करिए बहुत अच्छा लगता है और देखिए फाइनल लूक यहां पर मैं चॉकलेट सिरप लगा रही हूं थोड़ा सा और उसके बाद हमारा केक आलमंट से सजाने के बाद कितना खुबसूरत लग रहा है आप लोग भी जरूर ट्राई करिए इसको अगर आपको मेरे चोटी सी रेसिपी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करिए शेयर करें और सब्सक्राइब करिए और थैंक यू सो मच पॉर वाचिंग तिल दिन बाइमार और हां यह सिंपल वाली केकी रेसिपी जरू ट्राई करिए घर में सबको बहुत ही जादा पसंद आई है केक की रेसिपी और इस्पेशली मैंने यह लोगडाउन में डिस्कवर की है केक बनाना सीखा है सो थैंक्स पॉर वाचिंग बाई